हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको जो है संबल कार्ड किस तरीके से प्रिंट किया जाता है, किस तरीके से डाउनलोड किया जाता है, अगर आपने जो है संबल कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका संबल कार्ड बन चुका है या नहीं। तो संबल कार्ड चेक करने का और डाउनलोड करने का और प्रिंट करने का प्रोसेस मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हितग्राही विवरण लिखा हुआ है। मैं आपको जो है यहाँ पर हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले इस वाली वेबसाइट पे आ जाना है, इसका लिंक मैं आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर देख सकते हैं संबल 2.0 योजना मुख्यमंत्री जन कल्याण की वेबसाइट है ये। आप यहाँ पर इस वेबसाइट पर आ सकते हैं, इसका लिंक डायरेक्ट ही आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। आप चाहें तो गूगल में डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आने के बाद हितग्राही विवरण यहाँ पर जो है आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जो है आपको 9 अंकों का जो है सदस्य आईडी डालना है। जिस भी पर्सन का, जिस भी व्यक्ति का आप जो है संबल कार्ड स्टेटस चेक करना चाहते हैं या फिर संबल कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर संबल कार्ड को प्रिंट करना चाहते हैं तो उसका जो है यहाँ पर 9 अंकों की समग्र सदस्य आईडी जो है यहाँ पर एंटर कर लेनी है। अब यहाँ पर जो है आपको कैसे समझना है इसे, यहाँ पर परिवार आईडी नहीं डालना, जो भी नाम के आगे आईडी लिखी होती है उसे यहाँ पर डालना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर विवरण देखे पर क्लिक कर देना है। इसके बाद देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने कुछ नेक्स्ट इस तरीके का पेज, आगे इस तरीके का पेज खुल के आ जाता है जहां पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आ, आपकी सारी जानकारी देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको आवेदन का दिनांक भी देखने को मिल जाएगा। मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूं। यहाँ पर आवेदन जब भी आपने रजिस्ट्रेशन कराया था, पंजीयन कराया था, वो डेट देखने को मिलता है, मोबाइल नंबर देखने को मिलता है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सत्यापन जिस भी तारीख को ये बन गया था वो तारीख यहाँ पर शो हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं सिक्योर डेट, और यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ से बना था वो भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर मैन है स्टेटस, कि स्टेटस में स्टेटस चेक करते हैं तो क्या है स्टेटस यहाँ पर लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है संबल कार्ड बन चुका है। अगर यहाँ पर आपका संबल कार्ड जनपद स्तर पर लिखा हुआ होता है तो आपका जो है संबल कार्ड अभी नहीं बना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप संबल कार्ड को डाउनलोड कैसे करेंगे, प्रिंट कैसे करेंगे, या फिर कह सकते हैं कि उसे आप किस तरीके से देख सकते हैं। तो यहाँ पर संबल कार्ड प्रिंट करें यहाँ पर लिखा हुआ है, आपको यहीं पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको जो है नेक्स्ट वेबसाइट पर लेकर चला जाता है, जहां पर जो है आपको संबल कार्ड शो हो जाता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका संबल कार्ड दिख रहा है। मैंने इसे सिक्योरिटी रीजन की वजह से इसकी डिटेल्स को हाइड करके रखा है। तो यहाँ पर आपका संबल कार्ड देखने को मिल जाता है। इसके बाद देख सकते हैं, आप अगर इसे प्रिंट करना चाहते हैं या फिर सेव करना चाहते हैं पीडीएफ वगैरह में या फिर शेयर करना चाहते हैं तो इसके लिए कंट्रोल आपको कीबोर्ड में जो है कंट्रोल प्लस पी करना है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका संबल कार्ड जो है प्रिंट करने के लिए आ रहा है। हम इसे जो है कलर में कर लेते हैं। इसके बाद अगर आप इसे प्रिंट करना चाहते हैं तो नीचे प्रिंट का बटन है, आप वहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। और अगर इसे आप पीडीएफ में सेव करना चाहते हैं तो यहाँ से अपने प्रिंटर को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से सेव एज पीडीएफ करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे, इसके बाद नीचे आपको देखने को मिल जाता है सेव। सेव के बटन पर जैसे क्लिक करेंगे, लोकेशन सेलेक्ट करेंगे और जिस भी नाम से आप सेव करना चाहते हैं और सेव के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से देख सकते हैं आपका जो डाक पीडीएफ है वो सेव हो जाता है। तो दोस्तों आप इसी प्रकार से अपने संबल कार्ड को प्रिंट कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। बस यही सेम प्रोसेस है। अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.